खुदल इस यो When you got a good evening पुलिए अंजली आजीमा गुट इवनी हेट गोड इवनी हेट इस मैंने लास्ट क्लास में आपके साथ डिस्कस किया केल ऐल्मिन साइल को और उसमें हम लोगों ने basically study किया किस तरीके से CO2 का fixation rubic पर होता है riblose 1,5 by phosphate पर CO2 कैसे fix होता है then क्या steps है further downstream जिसको जिनमें enzymes involved होते हैं और finally हम CO2 को reduce कर लेते हैं carbohydrate में basically पूरे पात्वे को तीन phases में डिवाइड किया कार्बॉक्सिलेशन सेकेंड इस रेडक्शन एंड रीजन बेशन इन तीन basic steps में हम लोगों ने पात्वे को study किया जो पात्वे Kelvin cycle का है यह basically हमें information देता है कि इस तरह से atmospheric oxidized carbon को हम लोग reduce करते हैं या जो photosynthetic organism है वो reduce करते हैं फाइनली carbohydrate में और देन उस carbohydrate से वो दूसरे biomolecules भी बना सकते हैं जैसे की lipids से या amino acids से या फिर nucleotides की synthesis भी हो सकती है कि स्रद्धा गोडवनिंग वीकेस गोडवनिंग रेखा गोडवनिंग बैभौ चंद्रकांत गोडवनिंग गोडवनिंग तो यह सारे topics हम लोगों ने पढ़ लिये हैं और Kelvin cycle में हम कितना energy चीक कंजूम करते हैं पर co2 या एक 3 carbon compound को प्रेड्यूस करने के लिए या एक ग्लिसरल या एक 3 phosphate को प्रेड्यूस करने के लिए कितनी energy होनी चाहिए इन सारे points को हम लोग discuss कर चुके हैं कि अधन्यवाद सोम्या धन्यवाद कि अब हम लोग आगे बल रहे हैं और आज में आपके साथ discuss करने वाला हो रुबिस को देखिए सभी स्टूरिंट ध्यान से समझ से सुनिएगा आप यदि अपना पिछला एक्जाम उठा करके देखेंगे तो चाहें वह morning का session का paper हो या evening का हो दोनों session के paper में आपको photosynthesis से question मिलेंगे और मैं यह कह सकता हूं कि आने वाला जो exam है आपको वहां पर भी photosynthesis से question मिलेंगे आप सारे question solve कर सकते हैं और score कर सकते हैं आपके exam में select होने के लिए या मैं दूसरे सब्सक्राइब में कहूं आपको score करने के लिए इस तरह के topics की जरुरत होती है कि आपको अच्छा score कर सके photosynthesis में मैं आज आपके साथ discuss करने वाला हूं rubisco enzyme को Kelvin cycle का पहला enzyme है इसे हम लोग pacemaker enzyme of Kelvin cycle कहते हैं rubisco कैसे co2 को fix करता है क्या reaction mechanism था वह मैंने कल आपके साथ discuss कर लिया है आज में rubisco को discuss करने वाला हूं साथ में Kelvin cycle के regulatory enzymes को भी हम लोग discuss करेंगे regulation की basic strategy क्या है उसको last में भी हम लोग देखेंगे तो उसको भी last में हम लोग देखेंगे तो चलिए शुरुआत करते हैं और बात करते हैं rubisco की रिबुलोस 1,5 बाइफ पॉस्पेट कार्बॉक्सिलेस oxygenase enzyme देखें ये कार्बॉक्सिलेस भी है और ये oxygenase भी है इसे ये enzyme CO2 और O2 दोनों को रुबिब पर fix कर सकता है दोनों को ये substrate यूज कर सकता है मैं एक point यहाँ पर basically आप सभी लोग को clear कर दूँ यदि हम लोग rubisco enzyme की active site रुबिस्को enzyme की active site की यदि हम बात करते हैं तो इसकी active site अपने दोनों substrate CO2 और O2 में discrimination नहीं कर पाता है CO2 और O2 में कोई discrimination नहीं है आपको ध्यान रखना है there is a competition between O2 and CO2 for the binding of for the active site binding यह question आपके CSIR में पूचा जा चुका है इस बज़े से हम लोग इसको carboxylase भी कहते हैं और oxygenase भी कहते हैं oxygenation क्या होगा आगे इसको discuss करेंगे ठीक है simply हम लोग इस enzyme को rubisco भी कहते हैं रूबिस्को के सौर्ट कर लिया रूबिस्को में तो enzyme का पूरा नाम रिबुलोस वन कमा फाई बिस फॉस्वेट कार्बॉक्सीलेज oxygenase है जिसे हम लोग रूबिस्को के नाम से जाते हैं लास्ट का जो C और O है वो इस टेंड करता है है कार्बॉक्सीलेशन और oxygenation के लिए ठीक है आप सभी लोग जानते हैं फस्ट रियक्शन केल्विन साइकल का रूबिस्को इंजाइम ही केटेलाइज करता है रूबिस्को इसका मतलब यह हुआ जो रूबिस्को है इस दी पेस्मेकर इंजाइम और केल्विन साइकल केल्विन साइकल का पेस्मेकर इंजाइम परदाफ पस्ट इंजाइम कौन है तो रूबिस्को है गोडिवनिंग वेड गोडिवनिंग यह आपको ध्यान रखना है चीकिए अब यह करता क्या है यह मैं पहले डिसकस कर चुका हूं बस बैसिक आपको ध्यान रखना है कुछ रिलेशन और भी है आपको उसे समझता है कि लास्त जो कल की क्लास्त है मैंने आपको बताया कैल्विन साइकल के इंजाइन्स इस ट्रोमा में प्रदेंट होते हैं तो इसमें कोई आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि प्लांट्स में रूबिस्को की लोकेशन किस कंपार्टमेंट में है तो ये क्लोरोपलास्त के इस ट्रोमा में पाया जाएगा है क्लोरोपलास्त के इस ट्रोमा में ये प्रblesेन हुता है जहरे। पॉसन यह है अब आप इस पाइंट पर ध्यान देंगे यह बहुत ज़्यादा एमाउंट में मिलने वाला प्रोटीन है प्लांट की लीप्स में ठीके जो फोटोसंदेटिक टिसूस हैं उनमें बहुत ज़्यादा पाया जाने वाला प्रोटीन कौन है रुबिसको और यह मोस् प्यों में हम लोग देखेंगे तो लगभग उसका 50% जो सालिबल पॉर्चन है वो प्रोटीन का बना है ठीक है प्रोटीन और स्पेस्पिकली रुबिसको मेकिंग इट वन आप दी मोस्ट अबंडेंट इंजाइम ओन अर्थ इस अर्थ पर सबसे ज़्यादा मिलने वाला इ प्रोटीन तो आपको ध्यान रखना इस अर्थ पर सबसे ज़्यादा मिलने वाला प्रोटीन रुबिसको है और कभी अनिमल में पूछा दाय सबसे ज़्यादा मिलने वाला प्रोटीन कौन है तो फिर प्रोटीन फिप्टी पर्सेंट लीप्स का जो सॉल्यूबल पोर्चन ह वो बना होता है रूबिस्को का अगला important character यह है यह enzyme अभी तक जितने भी नोन enzyme है उन enzymes में सबसे slow catalytic activity रूबिस्को की है रूबिस्को is a slow enzyme और हम लोग कहते है very slow enzyme, रूबिस्को बहुत ही slow enzyme है कि सायद यही कारण होगा कि इसका concentration बहुत स्यादा है कितना स्लो है इसका अंदाज आप इससे लगा सकते हैं लगबग थी मॉलिक्यूल थी स्योटू पर से केंड यह फिक्स करता है और यह पिक्स करता है पर से केंड तो स्लोबेस दिन जाई हैं बहुत सारे प्रेक्ट हैं तो आप इसके बारे में समझ रहे हैं चीए और इन रिलेशन से भी कोस्टंस पूछे जाते हैं आप सभी को ध्यान रखना है कि एल्विन साइकल का पहला रियक्शन रुबिस्को केटलाइज करता है किस पर कार्बाउक्सिलेशन करेगा तो रुबिप पर कार्बाउक्सिलेशन करेगा most abundant protein ही सर्थ की leaps में 50% soluble portion जो है वो रुबिस्को रिप्रेजेंट करता है slowest enzyme है on an average 3 CO2 per second यह क्या करेगा fix करेगा slowest known enzyme है जिसका catalytic rate है वो बहुत कम है दूसरा important point यह है कि रुबिस्को ही एक हमारे पास ऐसा enzyme है पुरे living system में रुबिस्को ही एक ऐसा enzyme है जो atmospheric CO2 का net reduction biomolecules में कर सकते हैं ठीके रुबिस्को ही एक ऐसा enzyme है या Kelvin cycle एक ऐसा pathway है जिसके द्वारा हम लोग atmospheric CO2 का net reduction carbohydrate में कर सकते हैं एक detectable rate से या एक miserable amount में आपको यह ध्यान लखना है ठीके रुबिस्को ही वो enzyme है जो carboxylation catalyze करेगा ठीके दिस इंजाइम इस देयरफूर प्री रिक्विशाइट पॉर दी इग्जिस्टेंस ऑफ दी प्रेजेंट लाइफ ओन अर्थ जो प्रेजेंट लाइफ एर्थ पर आप समझ सकते हैं कि उसकी existence के लिए भी यह रिस्पॉंसिबल है जय जगनात तो आप सभी लोग इन बेसिक्स को समझ गए होगे चली अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं रुबिस्को इंजाइम के structure के बारे में हम लोग बात करने चल रहे हैं कि रुबिस्को इंजाइम का structure क्या है हम लोग उसको डिसकस करने चल रहे हैं है कि अब कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट है आपको उन्हें ध्यान रखना है अब बात करने वाले हैं रुबिस्को इक इंजाइम है यह इंजाइम है तो इसका प्रोटीनीसियस structure किस तरह क्या है उसके करेक्टरिस्टिक फीचर क्या है हम लोग इस्ट्रक्टर की बात करने वाले हैं यदि हम प्लांट या दूसरी ऑक्सिजनिक फोटो सिंथर्टिक और्गिन जैसे साइनो बेक्टिरिया वैसे बिसिकली हम लोग प्लांट की यहा जब हम study करते हैं तो यह बना होता है complete structure consist of 16 protein subunits जिसमें से 8 subunits आधी subunits कैसी है यह long subunits है यल से represent करते हैं और जो remaining half subunits है अधा 8 subunits है इन्हें हम लोग salt subunits कहते हैं या पिर long chain या salt chain के नाम से जानते हैं ठीक है तो 8 large subunits है एंड 8 small subunits है large chain या small chain भी हम लोग कह सकते हैं आपको ध्यान दीजेगे यदि हम एक large chain की बात करेंगे तो इसका जो molecular weight है वो around 55 kda के round होता है अर्दाथ किलो डाल्टन 55 kda के round होता है आपको ध्यान रखना है और light chain के दिए हम बात करेंगे तो काफी small होती है और लगबग 13 kda के round इनका molecular weight होता है यदि आप लोग इनको divide कर लेंगे 110 से तो आप इसमें इसेड का number calculate कर सकते हैं तो इन प्लांट्स रुबिस्को consist of 16 subunits in which 8 subunits are long and 8 subunits are salt तो long है और salt है अब यहां पर ध्यान दीज़ेगा ठीक है जो लॉंग चैन्स है इन से question पूछे जाते हैं जो लॉंग चैन्स है वो इनकोड़ेट होती है क्लोरोप्लास्ट के जीनोम से ठीक यह हम प्लास्टोसोम जीनोम जुह से प्लास्टोसोम कहें है कि लॉंग सब्योनिट्स in koddy by chloroplasट जीनोम इसमॉल इंकोड़ेट बाई nuclear से उनको कौण करेगा तुद को करेगा नीउकलियर जीनोम या नीउकलियर जीनोम में कोडिंग हो रही है अर्थात पर इसमॉल चैन् तो नुकलियस में MRM बनेगा, सिंसाइज होगा, then MRM का post transcriptional modification, then transport होकर कि cytosol में आएगा, और cytosol में translation होगा, तो difference में small और long subunits हैं, large subunits हैं, उनके बीच में बता रहा हूँ, ठीके, आपको ध्यान लगना है, तो थोड़ा सा यहाँ पर, इस point पर ध्यान देना है, जब हम लोग yellow chain chloroplast genome से यह translate होगे, तो इनका जो translation है, वो 70S ribosome के थ्रू होगा, 70S ribosome और यह थोड़ा सा exchange हो गया है, यह statement exchange हो गया है, तो आपको ध्यान देना है, जो long chain है chloroplast genome यह दिन code करेगा, तो chloroplast के stroma में translation होगा, और stroma में जो ribosomes होगे, वो 70S type होगे, prokaryotic type होगे, ठीक है, तो cytosol के बज़ा है, translation के इसमें होगा, stroma में होगा, ठीक है, prokaryotic like ribosome इसे translate करेंगे, और इसका जो translation है, वो stroma में होगा, आपको इस point को ध्यान देना है, जब कि जो small chain से, इनका translation ATS ribosomes के थुरू होगा, ATS ribosomes के थुरू इनका translation होगा, और यह translation cytosol में होगा, cytosol, आपको ध्यान देना है, cytosol और by 70S, sorry, by 80S ribosomes, और जब translation हो जाएगा, translation के बाद, cytosol में translate होने के बाद, यह protein, यह small chains, translocate की जाएंगी, chloroplast के stroma में, जैसा आप लोग mitochondrial protein targeting में पढ़ते हैं, ठीक है, तो long chain, small chain में, दो basic difference आपको पहले ध्यान रखना है, long chains encoded by chloroplasts, जीनो, small chains encoded by nuclear genो, ठीक है, chloroplast में यह दी इनकोड हो रही है, long chain, तो इनका translation, 7TS pro-karyotic ribosomes के थूँ होगा, within stroma, जबकि short chain का translation, cytosol में होगा, और cytosol में 8TS ribosomes पहले जाते हैं, यह आपको ध्यान रखना है, ठीक है, अब question ही उठता है, कि long chain और short chain में, catalytic function किसके पास है, अर्थात carboxylation की process, कोन catalyze करेगा, यह function कोन सी subunit के पास है, तो आपको ध्यान रखना है, एक simple सा concept, जितने भी known function है, rubis को पहले, चाहें वो carboxylation हो, या oxygenation हो, दोनों catalytic function, same active side से catalyze होती है, और यह active side present होती है, light, sorry, जो long chain है, उस पर present होती है अर्थात, जो long chain से, इनके पास catalytic function है, salt chain के पास catalytic function नहीं है, ठीके, तो हम इसको इस तरह से भी कह सकते हैं, catalytic function of rubis को catalyzed by long chains, ठीके, और यहाँ पर एक point आपको ध्यान रखना है, long chain कितनी है, 8 है, सभी long chain पर active side पाया जाता है, इसका मतलब, एक rubis को में present, सभी long chain कार्बॉक्सिलेशन करते हैं, और इस तरह के से, यह एक सुप्रा मॉलेकुलर एंजाइन कॉंप्लेक्स, जितनी भी subunits carry करता है, वो सभी subunits carry करती है, active side, जिसके through, वो atmospheric CO2 का, कार्बॉक्सिलेशन कर सकते हैं, रूबिपर, तो catalytic function long chain के पास है, और सभी जो long chain है, यह catalytic function perform कर सकते हैं, यह chain contains, एक catalytic side, एंड एक regulatory side, इनके पास एक regulatory side होता है, catalytic side को आपको ध्यान रखना है, जैसा मैंने पहली वाली जो, पहले step में आपको बताया, यहाँ पर आप देख सकते हैं, CO2 और O2 के लिए catalytic side सा लग लग नहीं, catalytic side सेम हैं, आपको यह ध्यान रखना है, तो short chain का function क्या है, question उठता है, short chain का run क्या है, और इनके सुप्रा मोलिकुलर स्ट्रक्चर को स्टेबलाइज करती है, short chain enhance the catalytic activity of yel chain and stabilize the complex of the eight large subunits, जो eight large subunits है, इनके structure को स्टेबलाइज करना, और long chains की catalytic activity को enhance करना, यह कह सकते हैं, regulate करना, यह difference है, जो plant में रुबिस को पायागाता है, उसकी long और short chance में, long या short subunits में, उम्मिद कर रहा हूँ, आप सभी लोग इस concept को समझ गया होंगे, यह question आपके exam में कई बार पूछा गया है, इस difference से exam में कई बार questions पूछे गया है, आप मुझे yes और no में जल्दी से बताएं, क्या आप यहाँ समझ पा रहे हैं, सलाम सर, यह सब note करते जाएं, आप note कर सकते हैं, note कर सकते हैं, एक simple concept में आप Rubisco के बारे में आप बना सकते हैं, consist of it, large it, small cell unit, तो थोड़ा भहुत तो note करते चलेंगे, जिससे आपको revision में आसानी हूँ, ठीक है, कोमल, पवन, प्रग्या, अंजली, अजीमा, सौम्या, अजीमा, यह कोई हमारे भाई हैं, जो हिंदुत करके हैं, इन्होंने question किया है, कि जब Rubisco पर 8 subunit से, Rubisco पर 8 subunit से, ठीके, तो फिर आपने पहले, कल के बारे में इन्होंने question किया है, कि आपने कल फिर 3 का fixation क्यों बताया, 3 CO2 का fixation क्यों लिया, जब Rubisco 8 subunit carry करता है, और 8 subunit can catalyze the carboxylation itself, तो हम यह 3 को क्यों consider कर रहे हैं, देखे, जो question कल हम लोग study कर रहे हैं, जो आपने question किया है, वो केवल इस basis पर है, केवल इस basis पर है, कि हम calculation कर सकें, जैसे, आप market में जाते हैं, और एक बोरे में, बहुत सारा आलू है, तो आप वहाँ पर आलू किलो में क्यों खरीदते हैं, आप किलो में मत खरीदे हैं, वहाँ से सीधे कहिए कि मुझे आलू दे दीजी, और वो आपको आलू उठा के देजी, जब एक बोरे में, 100 किलो के आसपास आलू है, और आप उस आलू को खरीदने के लिए जाते हैं, तो आप उसे किलो में क्यों खरीदते हैं, आप उससे ये तर्क दे, कि आपके पास तो इतना पड़ा है, आप तोल क्यों रहे हैं, आप सीधे उठा के देजी, तो कोई न कोई तो पैरामीटर सेट करना पड़ेगा, क्योंकि एक सुगर, जब आप कार्बो हाइडरेट को पड़ते हैं, तो कार्बो हाइडरेट सार not less than 3 कार्बन, जब कार्बो हाइडरेट 3 कार्बन से कम नहीं हो सकते हैं, तो एक राउंड का, यदि हम लोग केल्बिन साइखल यूज़ करेंगे, तो एक कार्बन बचा करके हम किसे जस्टिफाई कर पाएंगे, कि एक सिंगल कार्बन को रिड़्ीूस कर लिया, तो कोईसन और हाइज होगा, ऐक त्री कारेवन सगर को बनाने में तोटल इनर्जी कितना क्या हम खर्च कर रहा है कितना इनर्जी कंजियूम होड़ा है तब फिर हम एक का कैल्कुलीशन कर लेंगे तो फिर आप एक कारबन की नेट जो गेन है वो कैसे जैस्टिफाई करेंगे इस बज़े से तीन का अंसर ले लेते हैं उम्मीद कर रहा हूं आप समझ गया हूं कर सकते हैं बिल्कुल भी केस यह जो लार्ग सब्यूनिट से यदि हम लोग इनको स्मॉल सब्यूनिट से अलग कर दें तो इच लार्ग सब्यूनिट कें कैटलाइज सब्यूनिट कर सकते हैं लेकिन जब यह सब्यूनिट अलग होते हैं तो इनकी जो केटालिटिक रेट है वह बहुत जादा और भी ड्रेस्टिकली रिडियूस करती है इस बज़े से जब यह इंजाइम ठीक है मैं कुछ पॉइंट को लेकर करके यहां पर आपके साथ इस पॉइंट को रख रहा हूं और उस पॉइंट को मैं डूसरे डायरेक्शन में नहीं लेजर हूं यदि हम लोग इनकी 8 subunits को अलग-अलग कर देंगे तो भी यह carboxylation कर सकते हैं experimentally ऐसा identified है यह कर सकते हैं लेकिन यदि हम ऐसा करते हैं तो कुछ points को लेकर के problem है इनका catalytic rate भी जो है वो जो आप देख रहे हैं जो slow है वो भी बहुत slow हो जाता है दूसरा important effect आता है इनके activation पर इनका activation जो है activation की जो process है वो properly complete नहीं हो पाती है अर्दात सामान सब्दों में हम यह कह सकते हैं कि यह आसानी से एक्टिवेट नहीं हो पाते हैं इनको अलग-अलग कर देंगे इंप्लांट्स मैं उम्मीद कर रहा हूं आप लोग मेरे इस answer को समझ गया होंगे मैं इस point को आगे clear करूंगा अभी मैं activation पर चल रहा हूं आप सभी लोग इस point को समझ गया होंगे क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं तो रुबिस्को इंजाइम कितनी सब यूनिट से बिल्कुल अब दूस कानपूर तो रहने और खाने में सबसे सस्ता है यदि आप कानपूर में पढ़ना चाहते हैं तो कानपूर students के लिए सबसे अच्छा place हो सकता है क्यों हो सकता है क्योंकि other चहरों की comparison में कानपूर सबसे सस्ता है रहने और खाने के लिए ठीक है हम लोग पांस तारीक से एक नया offline बैच शुरू करेंगे आप यदि interested है तो और जानकारी ले सकते हैं मुझे phone कर सकते हैं चलिए मोहितिवारी में कह दिया है proceed मोहितिवारी में कह दिया है proceed मेरी भी बजबूरी है मुझे आगे बढ़ना पड़ेगा चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग आगे बढ़ रहे हैं बात करने वाले हैं रुबिस्को एक्टिवेशन की सभी स्टुडेंट ध्यान दीजेगा यहां से कोशन चलिए अभी तक तो आपके एक्जाम में नहीं आया है लेकिन मैं उम्मीद कर सकता हूं कि आने वाले समय में आपको यहां से कोशन मिलेगा आपके एक्जाम में कोशन यहां से आएगा अभी तक कोशन नहीं आया है सिंपल सब्यूनिट्स और क्यों सब्स्टेट हैं CO2 और O2 क्या सब्स्टेट उसके लिए हो सकते हैं क्या से साइड से कार्बॉक्सीलेशन और ऑक्सीजनेशन करेगा इसको हम लोग आगे और डिटेल में समझेंगे लेकिन एक्टिवेशन से कोशन बनेंगे और आपको ध्यान रखना है रुबिस्को का एक्टिवेशन कैसे होता है यहां से आप एभी सीखेंगे कि लाइट रियक्शन के साथ आप डार्क रियक्शन ऑपरेट होती हैं या ला आप डिस्कस करेंगे ठीके एक्टिवेशन ऑफ रुबिस्को मैं कुछ बेसिक पॉइंट आपको बता देता हूं जिससे पहले किलियर होजा है कि रुबिस्को का एक्टिवेशन कैसे होना है ठीके सभी लोग ध्यान दें रुबिस्को का एक्टिवेशन रुबिस्को को एक terminus 201 है और था 201 पोजीशन पर लाइसीन अमाइनों इस प्रजेंट है इस लाइसीन अमाइनों इसेट के साथ साथ एक co2 एक co2 यह co2 सब्स्टेट नहीं है एक co2 का बाइंड होना जरूरी है इस co2 binding को हम लोग कहते हैं कार्बा मॉईलेशन है कार्बा मॉईलेशन ध्यान रखिएगा रुबिस्को activation की बात में कर रहा हूं, Rubisco activation के लिए आपको Carbomolation करना है, Carbomolation के बाद इसके साथ एक Magnesium Iain Bind करेगा, इसके साथ एक Magnesium Iain Bind करेगा, ठीके, और जब ये Magnesium Iain Bind कर जाएगा, जब इस Magnesium की Binding हो जाएगी अर्था Carbomolated और Magnesium Bound रुबिसको ही activated form है इस enzyme की जो activated form है वो इसकी carbonate form है इसके साथ एक lysine residue के साथ एक co2 bind है lysine residue के साथ CO2 है और उसी के साथ magnesium भी associated है एक magnesium में present है यह रुबिसको की active form है तो यह कैसे होगा यह रुबिसको की active form है लेकिन इतना असान नहीं है तो सभी लोग ध्यान दें यह रुबिसको को activate करना है तो कार्बा मॉइलेशन करना है अर्थाथ उसके साथ एक co2 link करना है एक specific lysine residue के साथ यह co2 इसका substrate नहीं है co2 के यहाँ दो function है एक तो as a substrate function करना और दूसरा रुबिसको को activate करना तीके दूसरा कार्बा मॉइलेशन के बाद अर्था co2 bind होने के बाद इसके साथ magnesium bind करता है और जब magnesium और co2 दोनों active site पर है अब यह इसकी active form है देन यह co2 का carboxylation शुरू करेगा ठीके यह इसकी active form है अब यहाँ पर relation आता है कि pH का role क्या है pH कैसा होना चाहिए जैसे आप लोगों ने pH के बारे में alkaline alkaline pH होगा या फिर pH acidic होगा इस point को भी रिले करके आएंगे लेकिन अब मैं पहले यह discuss करने वाला हूँ कि Rubisco dark condition में in absence of light मैं simply इसको लिख सकता हूँ night में जब light नहीं है ऐसी condition में Rubisco active है या inactive हम लोग वहाँ से शुरुआत करते हैं तो dark condition अर्था आप night से शुरुआत करते हैं नाइट में हम लोग देखेंगे Rubisco active है इन एक्टिव है इन एक्टिव है इन एक्टिव है तो किस बज़े से इन एक्टिव है इस point को जानेंगे और फिर जब डे में जैसे ही light का response शुरू होगा इस अर्थ पर light आएगा तो उस light के पहले मैं आपको डार्क कंडिशन बताता हूं कि डार्क कंडिशन में अर्था नाइट में Rubisco की situation क्या है और जब हम बात करेंगे response of light, light reaction शुरू होगी तो Rubisco का activation कैसे होगा हम लोग इस point पर आएगे और फिर कार्बा मॉइलेशन और magnesium bind के steps की बात करेंगे तो सभी लोग इस point पर धान से समझेगा यह important point है Rubisco activation का बहुत ही simple है जैसा आप सभी लोग जानते है Kelvin cycle का main regulatory enzyme भी Rubisco है मैंने आप से कहा कि pacemaker enzyme of Kelvin cycle के तो Kelvin cycle का main regulatory enzyme कौन है Rubisco है और इस enzyme की activity को control करना भी जरूरी है main regulatory enzyme है और regulatory enzyme की activity को control करके उस पात्वे की activity को control किया जा सकता है जिस पात्वे का वो part है जैसे glycolicist में आप जानते है PFK1 enzyme main regulatory enzyme है उसकी active俊 चंत्रोल करके glycolic rate को control किया जा सकता है उसी तरह से Kelvin cycle के rate को control करने के लिए Rubisco की activity को control करेंगे नहीं लायक राम यह CO2 fix नहीं करेंगे जो CO2 इसकी active side पर bind है मैंने पहले भी clear कर दिया कि जो CO2 इसकी active side पर bind होगा वो fixation में involved नहीं होगा वो fixation में involved नहीं होगा मैं कई बार कहता हूँ थोड़ा ध्यान से सुना करो सभी लोग आगे मैं इस point को clear कर लूँगा और भी बोल दूँगा चार बार सायद मैं एक ऐसा educator हो सकता हूँ हो सकता है हमारा कोई भाई और भी ऐसा हो जो इतना slow पढ़ाता हो और एक किसी भी point को दस बार बोलता हूँ फिर भी आप लोग पता नहीं क्या करते हैं फिर भी question raise करते हैं कि करेगा या नहीं करेगा मैं इसको पहले भी बोलगे चले मैं आगे बल रहा हूँ ध्यान से समझेगा इसी बार मैं जब भी कुछ भी शुरू करता हूं यह भी बोलता हूं भाई ध्यान से सुनू में रेगुलेटरी इंजाइम है मैं डार्क कंडिशन से सुरुआत कर रहा हूं उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी लोग मुझे ध्यान से सुन रहे हैं ठीक है देखिए रुबिसको एक्टिविटी अपसेंस रेपिडली तू जीरो वें दी लाइट इस टेर्न ओफ बिक्कॉज इरिबलोस जब आप ऐसे समझने इवनिंग में जैसे ही सनलाइट ओफ होगा अर्थात सुर्यास्त हो जाएगा और सनलाइट नहीं होगी चीक है इसी टर्म ओफ के साथ लाइट की अपसेंस के स साथ ही रूबिशको इनएक्टिव हो जाए गा है इसकी आप सभी इस पॉइंट पर ध्यान दीजेका जो मैं बोल रहा हूं उस पर ध्यान से समझे गा क्योंकि मुझे रूबिशको एकटिवेशन समझाना है कुछ कॉछ क्उमप्लिकेट नहीं है लेकिन आप ध्यान नहीं देंगे तो थोड़ा सा कॉंप्लिकेशन नजर आएगा तो जैसे ही मैं सामान सब्दों हिंदी में आपको समझाता हूं आप ऐसे ध्यान दीजिए जैसे ही इवनिंग में सूर्यास्त होगा जैसे ही सनलाइट खत्म होगी वैसे ही प्लांट्स की लीप्स में प्रजेंट प्रवाइड करते हैं तब भी वो एक्टिवेट नहीं होंगे इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा ठीक है क्यों ऐसा होगा क्योंकि ऐसी कंडिशन में रिबलोस वन कामा फाइब बाइब फॉस्फिट जो इसका सब्स्टेट है जो सियो टू का एसेप्टर है यही रुबि रुबिस्को की एक्टिव साइट पर आएगा और टाइटली बाइंड हो जाएगा यहां दीजेगा सभी लोग यह रुबिस्को की एक्टिव साइट है और इस एक्टिव साइट पर जो रुबिफ है रिबलोस वन कामा फाइब बाइफ फॉस्फेट है यह आता है और टाइ कि नहीं होगी और इस बजά से यह इंजाइम इन एक्टिव हो गया है यह इन एक्टिव है तो डार्क कंडिशन में अर्थाद पाद इनक्सेंस ओफ लाइट या मैं समाल सब्दों में कहूं कि नाइट में रुबिसको इनक्टिव स्टेट में होते हैं क्योंकि इनकी एक्टिव साइट पर रुपिब बाइंड है जिसका नॉर्मल सब्स्टेट भी है जिस पर यह सीओ टूफिक्स करने वाला है वही एक्टिव होते हैं तो आपका अंसर है इनक्टिव होते हैं क्योंकि कंप मौनेयशन है नहीं सच है नानकादों मीचलेट्पदेड हैं और मैंगेशियम भी नहीं है और मैंट है इसी रुबिग की बज़े से कार ताम उइल को अधिगा के तो没 वे शन नहीं हो पा रहा हु कि by phosphate tightly binds to the active site and prevent their carbo-moulation. इसके carbo-moulation को क्या किया? रोक दिया. कारbomulation को रोक दिया. क्योंकि day condition में तो carbo-moulation इस्टेबाइस होता ही रहता है. जैसे enzyme decarbo-moulated होगा, फिर उसका carbo-moulation कर दिया जाएगा, active कर दिया जाएगा. तो ये process दिन में चलता रहता है. लेकिन sunlight की absence में यदि जैसे ही उसका decarbo-moulation होगा, अर्थात हो ही जाएगा, क्योंकि ये तो प्रक्रिया चलती रहती है. वैसे ही enzyme inactive हो जाएगा, इसके साथ ruby tightly bind कर जाएगा. अब तोड़ा और ध्यान देना है, कुछ hexose phosphate, cable ruby पी नहीं है. hexose phosphate and by 3-phosphoglycerate. 3-phosphoglycerate can also bind to active site. चीके, instead of ruby, cable ruby पी नहीं, बलकि hexose phosphate भी bind हो सकते हैं, और 3-phosphoglycerate भी active site पर आके bind हो सकता है, और कार्बा-moulation को रोग सकता है. ठीके, एक potent inhibitor है, जो night में synthesize होता है, ठीके, जैसे हम strong inhibitor कहते हैं, 2-carboxy, 2-carboxy-rebenetol-1-phosphate, कुछ plants में ये synthesize होता है, और ये compound transition analog है, transition phase analog है, ठीके, जो आप लोग कल पढ़ रहे थे, ruby प का, जब carboxylation करते हैं, उसका analog है, ये कुछ plant में dark condition में synthesize होता है, और active site पर आके bind करता है, और carboxylation को block कर देगा, ठीके, इस तरह से enzyme inactive होते हैं, ठीक है, लाइगराम कह रहे हैं, अब हमें न कुछ बोलना पड़े, तो ज़्यादा अच्छा होगा, अब ये आप decide करो, आपके लिए अच्छा है, बुरा है, कैसे कह सकते हैं, चलिए, सभी लोग यहाँ पर ध्यान देंगे, जो मैंने आपको कहा है, कि dark condition में, अर्था night में, rubisco inactive होगा, क्योंकि इसकी active site पर rubisco tightly bind है, जो इसके carboxylation को रोक देगा, अब बात करते हैं, light के response में, light के response में, rubisco का activation कैसे शुरू होगा, अब हम लोग इस point पर है, और आप इस face को समझ गए हैं, कि जब हम night से और day की तरफ आगे बढ़ेंगे, तो rubisco inactive है, और इसको activate होना पड़ेगा, अब हम लोग होने वाले changes, इस प्रोमा में होने वाले changes को समझ सकते हैं, जादा आपका ध्यान नहीं है, sunlight response में, मैं उम्मीद कर रहा हूँ, आप सभी लोग sunlight reaction को समझ रहे होंगे, जैसे ही light response शुरू होगा, इस अर्थपरत light आएगा, produce synthetic pigment, sunlight absorb करेंगे, और sunlight absorption के साथ ही electron transfer reaction शुरू होगे, sunlight reaction के साथ, ठीकि, electron transfer reaction शुरू होगा, और electron transfer reaction के साथ ही, proton का transportation शुरू हो जाएगा, फ्रॉम इस्ट्रोमा टू थेलाक्वाइड लूमें, इस्ट्रोमा से थेलाक्वाइड लूमें में proton का translocation शुरू हो जाएगा, sunlight के response में ही, तो दो process शुरू हो रहे हैं, sunlight response में एक तो proton का movement शुरू हो गया है, फ्रॉम इस्ट्रोमा टू थेलाक्वाइड लूमें, थेलाक्वाइड लूमें में proton का movement शुरू हो गया है, छीके, आपको ये ध्यान रखना है, इससे क्या होगा, अब portion उठता है, इससे क्या difference आजाएगा, इससे difference ये होगा, कि थेलाक्वाइड लूमें का environment acidic होने लगेगा, और स्ट्रोमा का environment alkaline होगा, एक तो difference ये आएगा, acidic और alkaline में difference आजाएगा, दूसरा, जो बड़ा difference आने वाला है, उसको आप इस तरह से समझने, आपको मैंने PS First पढ़ा दिया है, PS First के बारे में आप लोग पढ़ चुके है, PS First पर जो final electron receptor है, जिसके तुरू, electron याने DP पर transfer होते हैं, sorry, यहां मुझे PS First तकी, PS First और ये है Feridoxin, ठीक है, Feridoxin से electron transfer होते हैं याने DP पर, लेकिन यहीं पर, Reduced Feridoxin से electron accept कर लेते हैं, कुछ और हमारे पास electron carrier हैं, जिसे हम नाम देते हैं, Thioredoxin, Thioredoxin, Feridoxin से electron accept कर लेते हैं, Thioredoxin और ये अपने oxidized form से convert हो जाते हैं, Reduced form में, तो Thioredoxin oxidized form से convert हो गए हैं, Reduced form, ये इसकी Reduced form, ये चेंज हुआ, Light के response में, तो Light के response में क्या change होते हैं, उन पॉइंट पर ध्याम देंगे, Heliquide Membrane, Represant Photosystems के त्रू लाइट response सुरू होगा, जो Environment Lumen का है, वो Acidic हो जाएगा, और Histroma का Environment Alkaline हो जाएगा, और जो pH है, जो Alkaline pH है, वो Around 8, pH 8 के Around shift हो जाएगा, आपको इधान रखने हैं, इसी के साथ एक बड़ा चेंज और आता है, जिसे आप लोग जानते हैं, Heliquide Lumen में present Magnesium Concentration भी Increase करने लगता है, क्योंकि जब proton, Histroma से Heliquide Lumen मूब करके जाते हैं, तो उसके result में 2 to 1 का ratio हम लोगों ने डिसकस किया था, Magnesium Iron ट्रांस्पोर्ट होकर के Theliquide Lumen से स्ट्रोमा में आते हैं, तो light के response में यहाँ पर 2 बड़े चेंज हुए हैं, एक तो स्ट्रोमा का P.H.L. के लाइन हो गया है और Magnesium Concentration बढ़ गया है, दूसरी तरफ एक protein, ठीके electron transfer protein, थायो रिडॉक्षिन भी reduce हो गया है, यह थायो रिडॉक्षिन रिडूस हो गया है, यह बड़े चेंज हुए, यह चेंज ही Rubisco के activation को facilitate करते हैं, यह changes Rubisco के activation को facilitate करते हैं, अब Rubisco का activation हो सकता है, ठीके, तो Rubisco को, Rubisco के activation के लिए, मैं यहाँ पर इस point को mark कर रहा हूँ, और एक यहाँ पर एक enzyme भी involve होता है, उसको भी discuss करेंगे, Activation of Rubisco, यदि हम Rubisco के activation की बात करेंगे, तो pH कैसा चाहिए, alkaline pH होना चाहिए, magnesium concentration कैसा होना चाहिए, magnesium concentration high होना चाहिए, आपको धहाँ रखना है, ठीके, यह stroma की condition, क्योंकि stroma में यह present magnesium concentration high होना चाहिए, एक्टिब साइट का का कार्बा मॉइलेशन होना चाहिए, कार्बा मॉइलेशन एक्टिब साइट का होना चाहिए, अब यहाँ पर ध्याम देजेगा, alkaline pH और magnesium concentration, इस ट्रोमा का तभी हो सकता है, जब light reactions operate हो रही है, और इस ट्रोमा का pH alkaline नहीं हो सकता है, और magnesium concentration increase नहीं हो सकता है, इसका मतलब light reactions indirectly activate करने वाले हैं, रुबिस्को को, light directly रुबिस्को का activate नहीं करेगा, लेकिन light के response में होने वाले changes ही, रुबिस्को के activation को facilitate करते हैं, अब इस point पर ध्याम दीदेगा, लेकिन एक problem आ रही है, टेक्निकल problem आ रही है, टेक्निकल problem यह आ रही है, कि रुबिस्को की active side पर रुबिब bind है, सभी student इस point पर ध्याम दीदेगा, रुबिस्को की active side पर, रुबिब प्रजेंट है, riblose 1,5 by phosphate present है, और यह जो binding है, यह binding tight है, tightly associated है, यह tight binding है, तो हम लोग रुबिस्को को activate तो करना चाहते हैं, लेकिन रुबिस्को की active side पर रुबिब bind है, वो भी binding tight है, यह आसानी से dissociate होने वाला नहीं है, यह dissociate होने वाला है, नहीं problem यहाँ पर है, जबकि लाइट ने रुबिस्को की activation के लिए जो conditions होनी चाहिए, जो favorable conditions हैं, उनको establish कर दिया है, उनको establish कर दिया है, और यदि हमें कार्बा मॉइलेशन करना है, कार्बा मॉइलेशन के बाद magnesium तो अपने आप ही enzyme की active side के साथ bind हो जाएगा, और pH alkaline है, जो इसकी activity को support करेगा, क्योंकि इसकी function के लिए alkaline pH की जरुरत है, लेकिन problem यहाँ है, कि रुबिस्को की active side से रुबिप को कैसे हटाया सा है, यह रुबिप tightly bind है, अब ध्यान से समझेगा, सभी लोग जो मैं बोल रहा हूँ, और इससे काफी कुछ concept हमारा clear को का ह जब हम night में रुबिस्को को देखेंगे, तो रुबिस्को inactive है, क्योंकि उसकी active side पर रुबिप tightly bind है, और इसके bind होने से इसकी active side mask है, इसका carbomolation नहीं कर सकते हैं, तो magnesium भी bind नहीं होगा, और इस तरह से रुबिस्को function नहीं कर पाएगा, अब हम night के बाद day में आते हैं, ज जब day में light reaction शुरू होगी, तो रुबिस्को का activation भी होना चाहिए, लेकिन रुबिस्को की active side पर रुबिप tightly bind है, और जब कि रुबिप, जब तक हम रुबिप को नहीं हटाते हैं, और दूसरे modification रुबिस्को की active side में नहीं हो पाएगा, और इसका activation नहीं हो पाएगा, तो पहला step या आता है, कि हमें रुबिप को हटाना पड़ेगा, तो रुबिप को हटाना पहला step है, रुबिस्को की activation में आप समझ रहे हैं, morning में जैसे ही light response शुरू होगा, ठीके, ठीके, आप सभी लोग इस point को समझ गये होंगे, फिर मैं इस concept को आगे बढ़ा हूँ, मुझे yes और no में बताएं, क्या जो मैंने आपके सामने ये थोड़ा सा theme रखा है, रुबिसको activation का जो मैंने basics आपके सामने रखा है, जो problem रखी है, क्या आप समझ पा रहे हैं, क्या ये basic problems आप समझ पा रहे हैं, रुबिसको activation की? गुडिवनिंग लोकनात गुडिवनिंग ठीक है रंजना, सुरध्धा, कोमल, विकेश, चंद्रकान, प्रग्या, हमजली, ठीक है अजीमा, अब सब लोक समझ रहे हैं, ठीक है, दीपा नेगी, चले, अब ध्यान दिजेगा, अब बहुत आसान सा concept है, मैं आपको clear कर दें, इस रुबिप को हटाने के लिए हम लोगो को एक और इंजाइम की जरुवत पड़ेगी, इस रुबिप को हटाने के लिए एक और इंजाइम की जरुवत पड़ेगी, जिसका नाम है रुबिसको एक्टिबेस, ध्यान दीजेगा, ठीक है, आप सभी लोग इस पाइंट पर ध्यान देंगे, मैं शुरू से थोड़ा सा इसको रीड कर देता हूँ, लाइट ड्राइब अलेक्राण ट्रांस्पोर्ट लीट्स टू मुगमेंट ऑफ प्रोटॉंस इन्टू दी लूमें ऑफ दी थैलक्वाइट एंड दी रेडक्शन ऑफ फेरीडॉक्शिन ठीक है, बाइफ फोटो सिस्कम फस्त, विच पासेस एल दोक्सिन्स एलेक्ट्रान किसके पास बाएंगे, अब देखेंUT या करेगा, जिसने ऐलेक्ट्रान एuter कर लिए, कुछ एंज़ाइम की डाइसलफाइट बांड को रिड्यूस करके ब्रेक कर देता है, जिससे वूई अक्टिबेट हो जाते हैं, ठ्क्रेंड धायूरेटक्ष रूबिप को डिस्प्लेस करें कैसे क्योंकि रूबिप टाइटली बाइंड है और यह आसानी से डिस्प्लेस करने के लिए हम एक इंजाइम की फंक्षन की जरौवत है जिसका नाम है Rubisco Activist लेकिन ये Rubisco Activist तभी Activate होगा जब इसके Dysulfite Bond Reduce हो जाए और Dysulfite Bond को Reduce करने के लिए Reduce Thio Redoxin चाहिए और Thio Redoxin को Electron किसे मिलेंगे? Feridoxin से और Feridoxin के पास Electron तभी आएंगे जब Light Reaction Operate हो रही हूँ तो सीधा सा Dependency Light पर हो गई Light Reaction स्टार्ट होगी तो Electron पहुचेगा Feridoxin पर Feridoxin से Thio Redoxin, Thio Redoxin से Rubisco Activist का Reduction होगा Rubisco Activist का जैसे ही Reduction होगा वो Active होगा और वो Rubisco की Active Side से Rubip को Displace करेगा जैसे ही Displacement होगा Carbomolation, Auto Catalytic Function है किसी Enzyme की ज़रुरत नहीं है Magnesium Binding और Then Full Activation यह Basic Concept है, आप लोग समझ गए होगे ठीके, तो जैसे ही Thio Redoxin, Rubisco Activist का Reduction करेगा, इसका Activation हो जाएगा आपको ध्यान रखना है दूसरी तरफ, Movement of Proton Across the Thelakwide Membrane Increase The pH of Stroma Stroma के pH को Increase करेगे और यह Around 8 के हो जाएगा Magnesium Concentration यह भी Increase होगा, These Light Induced Condition Favor Activation of Rubisco तो Rubisco को Activation के लिए यह Conditions Favor करती है मैं आपको Condition यहाँ पर बता रहा हूँ देखिए, Condition क्या है हमारे पास Enzyme है Rubisco हमारे पास Enzyme है Rubisco और Rubisco की Active साइट पर Rubip प्रजेंट है अब मैं पूरे Concept को आपके सामने प्रजेंट कर रहा हूँ यहाँ से समझेगा यह Rubip है जब तक इसका Displacement नहीं होता है तब तक यह Activate नहीं होगा Displace करने वाला Enzyme कौन है Displace करने वाला Enzyme है Rubisco Activates Rubisco Activates Enzyme यह इस Rubip को Displace करेगा Rubip को Displace करेगा Rubisco से लेकिन इस Enzyme के पास एक Disulfide Bond है जरा ध्यान दीजेगा यह इसका Disulfide Bond है जब तक यह Disulfide Bond Reduce नहीं होता है तब तक यह Active नहीं होगा यह अभी Inactive है जरा ध्यान दीजेगा अभी Active कैसे होगा तो जैसा मैंने अभी आपको बताया कि थैला क्वाइड मिम्ब्रेन में प्रजेंट फोटो सिस्टम फरस्ट फोस्टो सिस्टम फरस्ट से जब लेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं पेरिडॉक्षिन पर मैं इस पॉइंट को यहाँ पर दुबारा आपके साथ डिसकस कर रहा हूँ फररिडॉक्षिन पियस फरस्ट इस फरिडॉक्षिन से ऐलेक्ट्रांसफर होते हैं थायो रेडॉक्षिन पर और thaioredoction तो यह डाइसलफाइड बॉन्ड रूबिस को activate um के तब reduce हो और thaioredoxin को reduce करने वाला कौन है परिडॉक्षिन और परिडॉक्षिन के पास एलेक्ट्रॉन कब आएंगे जब पियस फर्स से एलेक्ट्रॉन का मुव्मेंट होगा और यहां पर तो शुरुआत होगी एलेक्ट्रॉन ट्रांसफर की सनलाइट के रिस्पॉंस में तो सनलाइट सनलाइट रिस्पॉंस में एले अक्तिव हो जएगा इस अक्तिवेशन होगा या एक्टिव होगा जैसे एक्टिव होगा सिस्प्टिव होका सिस्प्टिवह करेगा अधुर करता है यह reaction ATP dependent है ध्याम लखेगा ATP प्लस पी आई तो रुबिस्को एक्टिवेज ATP dependent displacement करेगा रुबिब का और जैसे ही रुबिब डिस्प्लेस होगा रुबिस्को एंजाइम रुबिस्को एंजाइम यह active site अनमास्क होगी अर्थाद active site free हो जाएगी यह active site इसका free हो गया है यह रुबिस्को है active site इसका free है active site free होने के बाद अब इसके एक lysine एक lysine amino acid जो 201 position पर है इस lysine amino acid के epsilon amino group आप lysine का structure समझते होंगे ऐसे मैं उम्मीद कर रहा हूँ इस lysine के epsilon amino group के साथ एक co2 bind करेगा अब इसके साथ binding होगी co2 की question मुझसे किया गया था क्या यह co2 substrate है तो यह co2 substrate नहीं है यह co2 substrate नहीं है यह enzyme की active site के साथ bind करेगा और इसको activate करेगा तो co2 के यहाँ पर दो function है co2 के दो function है एक तो co2 as a substrate function कर रहा है carboxylation के लिए जब कि कुछ co2 molecule जो enzyme की active site के lysine residue से bind है वो substrate नहीं है वो substrate नहीं है वो एक तरह से activating co2 ठीक है रुबिस को activate करने का काम कर रहा है तो अब जो अपला step है वो है co2 की binding अर्थाफ कार्बा मॉइलेशन एक्टिब site के साथ co2 bind होगा यह कार्बा मॉइलेशन है और जैसे co2 की binding होगी अर्थाफ lysine amino acid के साथ amino group के साथ यह co2 bind करेगा तो यह कार्बा मेट बनेगा और जैसे कार्बा मेट बनेगा इस कार्बा मेट बनने के साथ ही एक magnesium आयना करके बाइंड कर जाएगा एक magnesium है यह कंडिशन होगी magnesium जब binding हो जाएगी तो यह enzyme अब active है यह enzyme active है यह रुबिसको की active confirmation है यह कार्बा मेट पॉर्म है इसी कार्बा मेट के साथ आकर के binding होगी magnesium आयन की यह magnesium आयन इसके साथ आकर के bind करेगा और यह रुबिसको की active confirmation है यहाँ पर आप देख सकते हैं रुबिसको को activate करने के लिए कार्बा मॉइलेशन होना जरूरी है और magnesium binding जरूरी है लेकिन कार्बा मॉइलेशन तभी possible है कार्बा मॉइलेशन तभी possible है जब रुबिसको एक्टिवेज इंजाइम रुबिसको की active side से रुबिब को डिस्प्लेश करें यह ओवराल activation है रुबिसको का यहाँ पर आपको एक point घ्यान रखना है डाइसलफाइड बॉन्ट का reduction हुआ है reduction of disulfide bond disulfide bond का reduction हुआ है question यह पूछा जाएगा क्या डाइसलफाइड बॉन्ट रुबिसको एंजाइम का reduce हुआ है क्या रुबिसको एंजाइम का disulfide bond reduced हुआ है मैं question आप से कर रहा हूं क्या क्या रुबिसको का disulfide bond reduce हुआ है कोमल का अंसर है नू, विकेश का अंसर है नू, अजीमा, रंजना, चंदरकांत, प्रग्या, सौम्या, विकेश, ठीक है विकेश, अंजली, लायक राम, ठीक है, आप सबी लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है, क्यों मैं ऐसा कोशन पूछ रहा हूँ, क्योंकि जब आप कैल्विन साइकल का रेगुलेशन पढ़ते हैं, कैल्विन साइकल रेगुलेशन का जो पेसमिकर इंजाइम है, वो रुबिस को है, और इसका होगा, और कौन सी कंडिशन इसके एक्टिवेशन को फेवर करती हैं, ठीक है, अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, कौन सी कंडिशन इसके एक्टिवेशन को फेवर करती हैं, ठीक है, यहाँ पर एक स्टेज है, कार्बा मॉईलेशन, एक स्टेज है, कार्बा मॉईलेश कार्बा मॉइलेशन तभी पॉसिबल हुआ जब रुबिसको की एक्टिब साइड से रुबिब डिस्प्लेस कर दिया गया बाइ दी एक्शन ओफ रुबिसको एक्टिबेस और ये function ATP dependent है ये function ATP dependent था आपको ध्यान रखना है लेकिन रुबिसको एक्टिबेस ने नाइट में ऐसा क्यों नहीं किया रुबिसको एक्टिबेस ने रुबिब को नाइट में क्यों नहीं reduce किया क्योंकि Rubisco Activates को खुद Activate होने के लिए अपने Bond को Reduce करना होगा परताद Rubisco Activates का Activation Depend करता है उसके Dysulfide Bond की Reduction पर और Dysulfide Bond का Reduction Thio Reduction कर सकता है जब Reduce हो Thio Reduction Reduce तभी हो सकता है जब इसको Electron Feridoxin से मिले और Ferry Reduction के पास Electron तभी आ सकता है जब Photosynthetic Electron Transport System Operate हो रहा हो और Photosynthetic Electron Transport System Operate हो सकता है जब Sunlight Present हो इसका मतलब Rubisco का Activation Indirectly Light से है चीके मैं यहाँ पर एक Statement लिख रहा हूँ आप सभी लोग उस Point पर ध्यान देंगे कि जो Sunlight है लाइट इन डाइरेक्टली एक्टिवेट रुबिस्को को एक्टिवेट करेगा आप मुझे आंसर देंगे क्या Sunlight रुबिस्को को इन डाइरेक्टली एक्टिवेट करता है जी हां रतन दोनों पर जाएग्ट फेरी डॉक्षिन भी एक्ट्रॉन केरियर है आप लोग मुझे बताएं जन्दी से ठीके कोमल भीके शोमया अंजली अजीमा चंद्रकान रंजना रतन ठीके आप सभी लोग समझ पा रहे हैं आप यहां पर समझ पा रहे हैं ठीके तो आप यहां पर नी समझ पाते हैं अब यहां पर एक सबी लोग ध्यान दीजेगा, जब Rubip Displace हो गया, मैं एक important point आपको बता रहा हूँ, जब Rubisco से Rubip Displace हो गया, Displace होने के बाद ये कारबा मॉईलेशन हुआ, Displace होने के बाद का जो process है, वो है कारबा मॉईलेशन, ठीके, वो कारबा मॉईलेशन है, असाथ CO2 की binding है, Displace होने के बाद CO2 bind हुआ, ठीके, और हम लोग इस process को नाम देंगे कारबा मॉईलेशन, आपको ध्यान देने, कारबा मॉईलेशन के character क्या है, उस पर ध्यान दे, पहला तो character ये है कि एक non enzymatic reaction है, यहाँ पर कोई enzyme involved नहीं होगा, ये non enzymatic है, non enzymatic है, ध्यान दखना है, ठीके, और ऐसा करने के लिए दो proton release होते हैं, ठीके, जब भी ऐसा होगा, तो क्या होगा, कारबा मॉईलेशन का relation होता है, associated होता है, release of, release of two protons, ठीके, from active side, from active side, active side से proton की release होनी चाहिए, जो यहाँ पर amino acid residues है, उनसे proton क्या हो, release हो, आपको ध्यान रखने हैं, और आप सभी लोग जानते होंगे, amino acids में आप लोगों ने पढ़ रखा है, कि alkaline condition में ही तो proton release होगा, जैसे आप PS7 के उपर बढ़ते हैं, तो जो amino groups होते हैं, वो अपना proton release कर देते हैं, डी-protonate होते हैं, चिके, तो इसी proton release को, इसी proton release को facilitate करता है, favor करता है, सभी student ध्यान दें, इसी को favor करता है, alkaline pH, alkaline pH, जो alkaline pH है, इस trauma का, वो इस carbon modulation को facilitate करता है, इस बज़े से alkaline pH की अपनी importance से, एक कारबा मॉइलेशन में, चिके, और ये कारबा मॉइलेशन इस enzyme के activation के लिए जरूरी भी है, इस enzyme के activation के लिए जरूरी है, यदि ये alkaline pH नहीं होगा, तो कारबा मॉइलेशन प्रोसेस भी आसान नहीं होगी, क्योंकि एक non-catalytic reaction है, इसमें enzyme involved नहीं है, चिके, आप सभी ल इन्जाइन रुबिसको है, और इसके activation के लिए इसकी active site का कारबा मॉइलेशन और magnesium binding जरूरी है, और कारबा मॉइलेशन, magnesium binding को favor करता है alkaline pH, रुबिसको एक्टिवेज इस enzyme की active site पर tightly bound rubip को displace कर देता है, in response of sunlight indirectly भी activate होगा, और इस तरह से day condition में rubip इसको activate होता है, जबकि दूसरी तरफ, night में ये inactive हो जाता है, और night में इसकी जो in activity है, उसको maintain किये है, एक rubip जो इसकी active site पर bind है, रुबिसको का activation डाइसलफाइट bond के reduction से नहीं है, डाइसलफाइट bond reduce नहीं होते हैं, ये पहला enzyme है, चार enzyme और है, जो Kelvin cycle में regulatory enzymes के नाम से जाने जाते हैं, overall 5 enzymes हैं, जो Kelvin cycle में as a regulatory enzyme के नाम से जाने जाते हैं, उनमें से आप rubip जो पढ़ चुके हैं, सबसे important enzyme हैं, अगले point पर मैं आ रहा हूँ, बाकी बचे हुए चार enzymes को आपके साथ रख रहा हूँ, बाकी चार enzymes को मैं आपके साथ रख रहा हूँ, ठीके, चार enzymes ने, कल मैंने आपको कुछ जो non oxidative phase था, जो reasonative phase था, उसके बारे में पढ़ाया, ये है fructose 1,6 bisphosphatase, ये phosphatase enzyme इस molecule की first position से phosphate को हटाएगा, जिससे product बनेगा fructose 6 phosphate, तो ये एक enzyme है, कल मैंने आपको cedohetulase 1,7 bisphosphatase उसके बारे में बताया, ठीके, phosphorebulose kinase, जिसने ATP dependent ribulose phosphate का phosphorylation किया, और ये यने DP plus glycerally high 3 phosphate dehydrogenase, ये वो enzyme, जिसमें हम लोगों ने 1,3, जो 3 phosphoglycerate था, उसका reduction किया, ठीके, 1,3 bisphosphate का reduction किया था, कल आपको याद आ रहा हो, तो ये reductive phase का enzyme है, ये reductive phase का है, और ये regenerative phase के enzyme है, जब कि carboxylation phase में एक ही enzyme है, सभी लोग ध्यान दी जिगर, पांचवा enzyme है rubis को, जो पांचवा enzyme है, वो है rubis को, ये total regulatory enzyme है, Kelvin cycle के, लेकिन आपको इन चार enzymes पर ध्यान देना है, ठीके, हो सकता है कि आपके exam में कभी question push दिया जाय कि और पहुंच से regulatory enzyme है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, दो enzyme phosphatase है, जिसमें आप सेड्यू है, टूलोज 1,67 bisphosphatase और फ्रक्टोज 1,6 bisphosphatase के बारे में ध्यान लखेंगे, ये phosphatase है, एक ribulose kinase है, फास्पो ribulose kinase, जिसने ribulose का phosphorylation किया था, जिससे region rate कर पाये थे, ribulose 1,6 by phosphate, और एक reductive phase का enzyme है, जिसके बारे में कल हम लोगों ने discuss किया कि NAD dependent है, ये NADP dependent है, ये enzyme है, चार enzyme है, पाचवा enzyme है, Rubisco, क्या difference है, एक line में आप सभी लोगों ध्यान रखेगा, एक line में सभी लोगों को ध्यान रखना है, Rubisco को भी light indirectly activate करता है, ठीके, इन सभी enzymes में कुछ point है, उनको आपको ध्यान रखना है, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ इन सभी enzymes को sunlight, light indirectly activate करता है, इन सभी enzymes को light indirectly activate करता है, दूसरा important point है, कि alkaline pH, सभी लोग ध्यान दीजेगा, जो alkaline pH है, वो इनके activation को facilitate करता है, ऐसा तो हम लोगोंने Rubisco में भी study किया है, ठीके, आपको ध्यान रखना है, लेकिन इन enzymes में कोई कार्बा मॉइलेशन नहीं है, इन enzymes में कोई भी कार्बा मॉइलेशन नहीं है, कार्बा मॉइलेशन जैसा activation process नहीं है, सबसे important part यह है, वो आपको ध्यान देना है, जो Rubisco से, इन सभी enzymes को अलग करता है, Rubisco का activation, reduction के द्वारा नहीं हुआ है, यह सभी enzymes activate होते हैं, जब इनका disulfide bond reduce होता है, थायो reduction के द्वारा, जैसे आपने Rubisco Activates को activate किया, उसके disulfide bond को reduce करके, वैसे ही, यह सभी regulatory enzyme reduce होकर के activate होते हैं, केबल Rubisco को छोड़ करके, ठीके, यह आपको ध्यान दखना है, यह difference है, activate when there is disulfide bond, bond is reduced through thio reduction, इस point को सभी लोग ठ्यान रखेंगे, यह point इन चारोई regulatory enzymes को अलग करता है, Rubisco से, इनका जो activation है, वो इनके disulfide bond के reduce होने की बज़े से होता है, जैसा Rubisco Activates में आपने study किया था, कि Rubisco Activates activate हुआ, जब उसका disulfide bond reduce हुआ, उसी तरीके से, यह जो regulatory चार enzymes हैं, other than Rubisco, इनके भी disulfide bond reduce होते हैं, तब यह activate होते हैं, reduction, thio reduction करेगा, reduction, thio reduction meditated है, आपको ध्यान रखना है, तो regulatory enzymes कौन कौन से हैं, आपको यह पता है, activation कैसे होता है, आपको यह पता है, यह information है, Rubisco enzyme में कितनी subunits से, और small और large subunits का number आपको ध्यान रखना है, कौन nuclear encoded है, कौन chloroplast encoded है, catalytic function किसके पास है, Rubisco night में active है, या inactive है, आपको इसे ध्यान रखना है, ठीक है, उम्मीद कर रहा हूँ, आप सभी लोग in cases को समझ गए होंगे, Kelvin cycle के सभी regulatory enzymes को आप समझ गए होंगे, Kelvin cycle के सभी enzymes को indirectly light ही activate करता है, एक point आप सभी लोग ध्यान रखेंगे, जो बहुत important है, एक तरफ light reaction operate हो रही है, एक तरफ light reaction operate होती है, light reactions, ठीक है, parallel ही दूसरी तरफ dark reaction operate होती है, dark reaction operate होती है, इन reaction को connect करने का जो काम है, वो आप सभी लोग जानते हैं, ATP और यने DPS करते हैं, यने DPS, ATP और यने DPS, light reaction को connect करते हैं, dark reaction से, ठीक है, दूसरी तरफ, यदि हम देखेंगे, तो ADP और यने DPS, इसको हम लोग इस तरह से recycle कर सकते हैं, यह reaction है, अब यहाँ पर एक question यह पूचा जा सकता है, जिसकी बज़े से मैंने यह लिखा है, कि यह दि हम light reaction को बंद करा लें, अर्था night की condition, आप night पर ध्यान देखेंगे, night में किसी plant की leave में, experimentally आप इस case को समझे, हम लोग night में एक experiment करते हैं, और plant के जो chloroplast का stroma है, उसमें हम लोग ATP और NADPH add करते हैं, ठीक है, experimentally बाहर से हम लोग ATP और NADPH add करते हैं, जब sunlight नहीं है, sunlight की absence में अर्था night में, chloroplast के stroma में ATP और NADPH add कर दिया, ऐसी condition में क्या Kelvin cycler था, dark reaction operate हो पाएंगी या नहीं हो पाएंगी, यह मेरा question, क्या dark reaction operate होंगी या नहीं होंगी, यह मेरा question, बता ये जन्दी से ये सारनोमें बता ये बताईए गार 1 नहीं, कि सोम्या नो प्रग्या चम्रकांत कि सभी लोग नो बोल रहे हैं ध्यान रखेगा यही कारण है कि जब हम लोग केल्विन साइकल पढ़ते हैं कैम प्लांट ठीक है कि आगे मैं आपको C4 प्लांट या कैम प्लांट ठीक है दोनों तरह के प्लांट में यह कोशन पूछा जाता है कि कैल्विन साइकल डे में ऑपरेट होगी या नाइट में ऑपरेट होगी तो चाहें C4 प्लांट हो चाहें कैम प्लांट हो या C3 प्लांट हो किसी तरह के प्लां क्यों ना हूँ सभी में Kelvin cycle operate होती है केवल और केवल डे में ठीके आपको ध्यान रखना है Kelvin cycle अर्थाद C3 cycle केवल और केवल डे में ही operate हो सकती है यह ध्यान रखेगा नहीं तो आप इस पर ध्यान नहीं देंगे तो experimental cases में ऐसे आप गलत कर जाएंगी कोशन ठीके तो यह हमारा आज का टॉपिक था रुबिस्को कल मैं अगले टॉपिक में आपको पढ़ाने वाला हूं रुबिस्को का oxygenation function रुबिस्को यह ओक्सीजनेशन करेगा तो क्या होगा आप सभी लोग जानते हैं photosynthesis में रुबिस्को oxygenation reaction target बना हुआ है पिछले सभी एक्जामों में more or less यहां से कोशन पूछा गया है ठीके photosynthesis आपके लिए एक important topic है जिसमें आप से कोशन पूछे जाएंगे तो कल में रुबिस्को का oxygenation function बताऊंगा जिसमें आप 2-fasfo glycerate और 3-fasfo glycolate पढ़ेंगे 2-fasfo glycolate को किस तरीके से C2 cycle के द्वारा हम लोग recycle करेंगे और कितना percent carbon को recover कर पाएंगे कितना recover नहीं कर पाएंगे इन सारे questions को discuss करेंगे सबी नों को good night, सबी नों को good night, सबी नों को good night